वेलकम टू माई यूटूब चैनल खबर ब्लेयर जो पहुचाए हर खबर आप तक सीजन में पार्ट ले रहे हैं सेलिब्रिटी हैं वो कल रात मुंबई एरपोर्ट से कैप टाउन के लिए निकल पड़े हैं आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इस सीजन में पार्टिसिपेट करने वाले सेलिब्रिटी और उनके बारे में आप लोग इन्हें इशिता के नाम से जानते होंगे ये हैं महबते सीजल में से पहली बार ये अपनी बहु वाली इमेज चेंज करकर किसी स्टेंट रियालिटी शो में पार्टिसिपेट कर रही है एरपोर्ट पे वो अपने हस्बंड वीवेक के साथ देखी गई वो उन्ह जा रहा है कि खत्रों के खिलाडी में सबसे जादा सेल्डी पाने वाले सेलिब्रिटी में से एक हैं एरपोट पे वो दिशा परमार के साथ दिए जो उन्हें छोडने आई थी अब देखते हैं खत्रों के खिलाडी में भी उन्हें दर्शकों का उतना ही प्यार मिलता है जो बिनफ शुकला इन्हें आप लोगोंने बिग बॉस 14 में देखा होगा इन्होंने सर्वाइवर इंडिया में भी पार्टिसिपेट किया था और इन्हें ऐसे टास्क करने के एक्सपीरियंस भी है और फिटनस लवर भी है ये अब देखते हैं क्या खत्रों खिलाडी में अपने फिटनस का जादू चला पाएंगे नंबर पांच महग चहल इन्हें आपने बिग बॉस में भी देखा होगा और कई मूवीज में भी ये काम कर चुकी है और सलमान खान की हिट मूवीज वांटिट का भी पार्ट रही है ये अपनी फिटनस का पूरा ध्यान रखती है अब देखते हैं या क्या या इस सीजन के खत्रों खिलाडी में क्या कर नंबर छे आस्ता गिल या एक सिंगर है और अपने पार्टी सॉंग्स के लिए बहुत फेमस है इन्हें आप अभी तो पार्टी शुरू ही है और डीजे वाले बाबु से के जैसे सॉंग से जानते होंगे क अपना कमाल दिखा पाएं की तंबोली इनको भी आपने बिग बॉस 14 में देखा होगा और वह अपने बिग बॉस के साथी राहूल वैद्य और अभिनव शुकला के साथ पार्टिसिपेट कर रही है नंबर आठ वरुन सूद इन्होंने बहुत से रियल्टी शो में पार्ट अनुस्का सैन ये टीवी इंडस्टीज में बहुत पॉपलर है इन्होंने टीवी के पॉपलर शो बालवीर देवोगे देव महादेव और जहासी की रानी में काम किया है नंबर टैन सना मकबूल इनको भी आपने टीवी शो में देखा होगा नंबर ग्यारा विशाल अधित इनको आपने नच बली 9 और विग बॉस 13 में देखा होगा यह भी एक फिटनेस लवर है और देखते हैं कत्रों खिलाडी में क्या जलवा दिखाते हैं आपका फेवरिट इनमें से कौन है और किसे आप सपोर्ट करेंगे तब तक बने रहे हमारे इसी चैनल पे जो लेकर आत है देश और दुनिया से जुड़ी विहार एक खबर अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना बूलें